कोरोना संक्रवन ने पूरे देश में हाहाकार मचा कर रखा है और अब तक दो लाख से उपर मौते हो चुकी है वही पर आयोध्या में लगबग 2400 कोरोना एक्टिव केसिस बताय जा रहे हैं जिसमें के 126 लोगों का इलाज दर्शन नगर इस्तित मेडिकल कॉलेज में हो रहा है मांकिस संक्रवित मरीजों का होम आइसोलेशन में इलाज जारी है साथ ही जुलादिकारी अनुज कुमार जान और CMO डॉक्टर घंश्याम सिंग लगातार COVID हस्तित का निरिक्षन कर रहे हैं मरीजों को देख रहे हैं हाल चाल जान रहे हैं वही पर बाच्चीत में जुलादिकारी अनुज कुमार जान ने बताया यहां पर बने L1 Hospital में जो भी मरीज भरती हैं उनका परिक्षवान समय समय पर डॉक्टरों के बनाय हुए पैनल द्वारा किया जो रहा है ऑक्सीजन की कोई कमी यहां पर नहीं है और किसी भी मरीज की जान ऑक्सीजन की कमी से नहीं जो रही इस संक्रमण के दौर में उन्होंने जुनता से अपील की है कि सयम बरतें और शाषन द्वारा जारी की गई गाइड लाइन्स का पालन करें कहीं से भी किसी तरहें की अगर आपको शारिरिक दिक्कत महसूस हो तो ततकाल अस्पताल में एमर्जनसी के डॉक्टरों को दिखाएं या फिर डॉक्टरों के बताए गए पैनल से फोन पर सला लेकर दवा ले और इन्हें खबरों के साथ